खबर अरी जन्पद वारानसी से जहां भारत सरकार ग्रे मंतराले के निने के अनुसार जवानों के छुट्टी से वापसी अलग-अलग चरणों में होगी। प्रथम चरण में सिर्फ वैसे जवानों को छुट्टी से वापस बुलाय गया है जो अपनी सुविधा से निजी वाहन द्वारा कॉरेंटाइन सेंटर तक पहुच सकते हैं। 95 बटालियन पहाडिया मंडी वारारसी के जो जवान छुट्टी पे गए थे प्रथम चरण में 14 कार्मिक छुट्टी से वापस रिपोर्ट कर रहे हैं। हरा हुआ कॉरेंटाइन सेंटर में वरतमान में 800 लोगों की रहने की ब्योस्था की गई है। आए देखते हैं हमारी ये खास रिपोर्ट। प्रकार से चुट्टी पे थे या गौर्मेंट ड्यूटी से वापस आ रहे हैं। उनको अलग लग फेज में वापस ड्यूटी पे जॉइन कराने का आज से कार्म स्टार्ट किया गया है। तो फर्स्ट फेज में वो कार्मिकों को हम लोंने बुलाया है जिनकी उमर पचास साल से कम हो। और इसके लावा वो अपने खुद के वाहन के माध्यम से सीज़े कारिंटेन सेंटर पे पहुंच सकते हैं। और रेड जोन के ना हो। इन कार्मिकों को हम लोंने आज यहां बुलाने का त्यारी की है। टोटल मेरे लगभग 120 सवान इस कॉरिंटेन सेंटर में आएंगे। अलग लग फेज में आएंगे। जैसी करणटेन सेंटर में आएंगे सबसे पहले हम लोग उनका परसनल डिसिंफेक्शन करने के अपश्यात उनको वो सारे यहां पर सहूलिते देंगे। रहने की अवश्यक्ता हो, रहने की जगे हो, खाने पीना और उसके अलावा जितना उनको अंदर देली कारक्रम में आवश्यक्ता होगी, ट्वालेट, लेटेट, बातर वो सब चीज़ों के उनको अलरव विवस्ता की गई है ताकि उनको कहीं किसी भी तरीके से बाहर जाने मेडिकल स्टाफ यहां पर परमनेट रहेगा, मेडिकल स्टाफ के अलावा जो हमारे जो डॉक्टर और बाकी स्पेसलाइज्ड लोग हैं, वो जब जब जवान यहां पहुंचेगा, उसका पूरा टेस्ट किया जाएगा, उसका एक्जामनेशन किया जाएंगे डॉक्टर के क्या हो शकता है, तो किस तरह के बिशूर रहेगा, उसके मताबिक यह चीज ध्यान दी जाएगे, कि उनको जैसे दूद पहले भी दिया जाता था, लेकिन अब हल्दी का दूद स्टाट कर दिया गया है, उसके लावा आयूश मंत्राले के दौरा दिया गया है, दिशा निजश के मताबिक उनको काढ़ाय स्टाट किया गया है, ऐसी चीज़ उसमें एड की गई है, पहले तो था ही मीनू, उसमें यह सारी चीज़ एड कर दी गई है, जिस फ्लोर पे जवान रहेंगे, उसी फ्लोर पे उनके लिए रिक्रेशन रूम की भी व्यवस्ता की गई है, और सोशल डिस्टेंसिंग को पूरी तरह से फॉलो करते हुए, उनके लिए मरोनजन की पूरी व्यवस्ता की गई है, वो कल से यहां पर अन्रस्टाट हो जाएंगे, और फस्ट फेस में लगबग 19 जवान आएंगे, और उसके बाद में अगले फेस म जैसे जैसे रिलेक्सेशन मिलेगा हम लोगों को नियमों में, उसी हसाब से हम बाकी जवानों को भी यहां पर बुलाएंगे.